Hello everyone, laxya rasoi main aapka swagat hai. Hamara video achcha lage to like kijiye, channel ko subscribe kijiye, bell icon ko press kijiye. तो आज हम बनाएँगे mushroom ki sabji. दो मैंने टमाटर लिए है, तीन हरी मिर्ची लिए है, दो प्याज लिए है और कुछ लहसुन की कलियाँ ली है और एक अदरक का टुकड़ा लिया है। इसका हम सारा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ये मैंने mushroom अच्छे से धो के कट कर लिया है और आधा केजी लगभग मैंने मटर लिया है। अब हम गैस पे कढ़ाई चढ़ा देते हैं। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है तो इसमें तेल डाल देते हैं। दो टेबल स्पून तेल डालेंगे और थोड़ा सा जीरा ऐड कर लेते हैं, एक तेज़ पत्ता। अब हम इसमें डाल लेते हैं जो मैंने पेस्ट बनाया है, प्याज और हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक का, वो डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को हम अच्छे से पकाएँगे। थोड़ा सा हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे पकाना है। तो देखिए ये हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। पेस्ट ऐड कर लिया है तो अब अच्छे से मिला लेते हैं। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, इससे टमाटर जल्दी पक जाएँगे। और मिक्स कर लेते हैं। स्वाद अनुसार हम इसमें लाल मिर्च ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेते हैं और एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएँगे, चलाते हुए पका लेते हैं। और इस गैस हम कम ही रखेंगे और ढक्कन लगाकर दो मिनट तक पका लेते हैं। और बीच में एक बार हम चेक कर लेते हैं। ऐसे सेक करते हुए हमें इसे पकाना है। फिर से ढक्कन लगा लेते हैं। तो देखिए मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं और अब हम इसमें मटर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
थोड़ा ढक्कन लगाकर दो मिनट तक पका लेते हैं। देखिए थोड़ा सा मैंने पका लिया है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे लगभग दो कप। और मिक्स कर लेते हैं। और ढक्कन लगाकर पका लेते हैं पाँच मिनट तक। बीच में एक बार चेक कर लेते हैं। फिर से ढक्कन लगाकर दो मिनट पकाएँगे। देखिए मटर हमारा पककर अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसमें मशरूम ऐड कर लेते हैं। और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें पानी कम है तो लगभग एक कप पानी और हम इसमें ऐड करेंगे। ज़्यादा नहीं करना, एक कप पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ढक्कन लगाकर इसे भी हम पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो ये देखिए लगभग मशरूम सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है, अच्छे से पक गई है। और अब हम इसमें धनिया पत्ता ऐड कर लेते हैं और मिक्स कर लेंगे। सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। तो अब हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। ये देखिए मैंने दूसरे बर्तन में सब्ज़ी निकाल ली है। हमारी वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दूसरी वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।